वाइज्ञानिक चैतना के वाहग चंदर्शेकर वेंकड रामन पेट से सेव गिरते हुए तो लोग सद्यों से देखते आ रहे थे मगर गिरने के पीछे चिपे रहस्य को नूटन से पहले कोई और समझा नहीं पाया था ठीक मुसी प्रकार विराट समुद्र की नील वर्नी आबा को भी असंके लोग आधिकाल से देखते आ रहे थे मगर इस आबा पर पड़े रहस्य के परदे को हटाने के लिए अमारे सक्षम उपस्तित हुए सरचदर्शेकर वकट रामन बात सन 1921 की हैं जहाज के डेख पर कड़े होकर नीले समुद्र को निहारना प्रकृति प्रेम रामन को अच्छा लगता था वे समुद्र की नीली आबा में गंटों को ये रहते लेकिन रामन खेवल बाहुग प्रकृति प्रेमी ही नहीं थे उनके अंदर एक वैज्ञानिक की जिग्ञासा भी उतने ही सशक्त थे एही जिग्ञासा उनसे सवाल कर बैटी आकर समुद्र का रंग इला ही क्यों होता है कुछ और क्यों नहीं रामन सवाल का जवाब दूनने में लगए जवाब दूनते ही विश्विज्यात बन दे रामन का जन साथ नवबर सन 888 को तमिल्नाडु के दुर्चिरापल्ली नगर में होवाता है इनके पिता इसाक पट्नम में गणित और बोतिकी के सिक्षकते पिता इनहें बच्पन से गणित और बोतिकी पड़ाते थे इसमें कोई अचिशोत्ती नहीं होगी कि जिन दो विश्यों के जान ने उन्हें जगत प्रसिद बनाया उनकी शशक्त निव उनकी पिता ने ही तैयार की दिक कालेज के पड़ाई उन्हों ने पहले येबियन कॉलेज तुर्चिरापली से और फिर प्रेसिडेंसी कॉलेज मेद्रास से की विए और एम्ये दोनों ही परिशावों में उन्होंने काफी उन्ची अंक हाश्टल की रामन का मस्तिष्क विज्ञान के रहस्यों को सुलजाने के लिए बच्पन से ही बेचे नहता था अपने कॉलेज के जमाने से ही उन्होंने सोधकारी में दिल्चस्पी लेना शुरु कर दिया था उनका पहला सोधपत्र फिलासोफिकल मैजेन में प्रकाशित होवा था उनकी दिल की इच्चा तो यही थी कि वे अपना सारा जीवन सोधकारी को ही समापित कर दे मगर उन दिनों स्वधकारि को पूरे समय के केरियर के रूप में अपना आने की कोई कास रवस्ता नहीं थी प्रद्वावन चात्र सरकारी नवकर की वोर्ब आकर्शित होते थे रामन भी अपने समय के अज्य सुयोग चातरों की ब्रांती बारा सरकार के वित्तिविबाग में अफसर बन गए उनकी तैनाती कलकत्ता में हुई कलकत्ता में सरकारी नोकरे के दोरान उन्हों में अपने स्वाबाविक रुजान को बनाए रखा दफ्तर से पुरसत पाते ही वे लोडते हुई बहु बाजार आते हैं जहां इंडियन असोसेशन आफ दा कल्टिवेशन आफ साइन्स की प्रयोग साला थी यह अपने आप में एक अनूटी समस्ता थी जिसे कलकत्ता के एक डॉक्टर महिंद्रलार सरकार ने वर्शों की कटिन महिनत अवरू लगर के बाद कड़ा किया था इस समस्ता का उद्देशत देश में वैज्ञानेक चेहतना का विकास करना अपने महान उद्देशों के बावजोत इस समस्ता के पास साधनों का नितांत अबावता रामन इस समस्ता की प्रत्योग साला में काम चलावू उपकरणों का इस्तेमार करते हुए सोधिकार करते हैं यह अपने आप में एक आधनिक हट्योग का वदाहर्णता जिसमें एक साधक दप्तन में कड़ी महनत के बाद वहु बाजार की इस मामूली सी प्रयोग साला में पहुंचता और अपनी इच्चा शक्ती के जोर से बोतिक विज्ञान को सम्रुद बनाने का प्रयास करता उन्ही दुनों वे वादियंत्रों की वोर आकर्षित हुएं वे वादियंत्रों की दुन्यों की पीचे चिपे वहिज्ञानिक रहस्यों की परतेम कोलने का प्रयास कर रहे थे इस दोरान उन्हों में अनेक वाधियंत्रों का अध्यन किया जिन में देशी और विदेशी दोनों प्रकार के वाधियंत्र थे वादियंत्र पर किये जा रहे सोधकार्यों के दोरान उनके अध्यन के दाइरे में जहां वाईलिन, चेलो या पियानों जैसी विदेशी वादिय आये वही वीना, तानपुरा और मुर्दंगम पर भी उन्हों ने काम किया उन्हों ने वादियंत्र विदेशी वादियंत्रों के तुलना में गट्या है वादियंत्रों के कंपन के पीचे चीपे गणित पर उन्हों ने अच्छा कास काम किया और अनेक सोधपत्र भी प्रकाशित किये उस जमाने के प्रशिद सिक्षा स्यास्त्री सरग आशुतोर्ष मुकरजी को इस प्रत्वावान उवक्य बारे में जानकारी मिली। उन्ही दिनों कलकत्ता विस्विज्जाले में प्रफसर का नया पद सुजन हुआता। मुकरजी महोदे ने रामन के समक्ष प्रस्ताव रखा की वे सक्कारी नोकरी चोड़ कर कलकत्त विस्विज्जाले में प्रफसर का पद सुजन हुआता। उस जमाने के हिसाब से वे एक अत्यन्त प्रसिष्टित सरकारी पद परतें। जिसके साथ मोटी तनकवाह अवरू अने की सिवधायं जुडी हुई दी। उन्हें नोकरी करते हुई दशवर्ष बीच चुके थे। ऐसी हालत में सरकारी नोकरी चोड़ कर। खम वेतन अवरुं खम शुवधावों वली विस्सेविध्यारै की नोकरी में आनेका फैसले करना किम्मत्य खाम्त . रामन सरकारी नोकरी की सुखुशुवधावों को चोड़ 1967 में ुन्केलिये सरस्वती की साधना सर्क्रारी सुक्रिश्युदावों से कहीं अधिक महतो पूर्ण दि कलकत्ता विस्विजले के सैशिनेक माहोल में वे अपना फूरा समय अधियन, अध्यापन और सोध में बिताने लगी चार साल बाध्यानी सन 1921 में समुद्र यात्रा के दोरान जब रामन के मस्तिश्क में समुद्र के नीले तंगों की वजह का सवाल किलोरे लेने लगा तो उन्होंने आगे इस दिशा में प्रयोग किये जिसकी परिनती रामन प्रभाव की कोज के रूप में हुई रामन ने अनेक टोस रवोम और तरल पदार्दों पर प्रकाश के करणों के प्रभाव का अधियन किया उन्होंने पाया कि जब एक वर्नी प्रकाश के करण किसी तरल या टोस रवेदार पदार्द से गुजरती हैं तो गुजरने के बाद उसके वर्ण में परिवर्तन आता है वज़े ये होती है कि एक वर्णी प्रकाश की खिरण के पोटान जब तरल या डोस रवे से गुजरते हुई इनके अडवों से टकराते हैं तो इस टकरावण के परिणाम स्वरूप वे या तो गुर्जा का कुछ अम्षु को देते हैं या पा जाते हैं दोनों ही चितियां प्रकाश के वर्ण में बदलाव लाती हैं एक वर्णी प्रकाश की क्रणों में सबसे अधिक वर्जा बेंजनी रंग के प्रकाश में होती हैं बेंजनी के बाद क्रमशह, नीले, आसमानी, हरे, पीले, नारंगी और लाल वर्ण का नंबर आता हैं इस प्रकार लाल वर्गीय प्रकाश की वूर्जा सबसे कम होती है। एक वर्गीय प्रकाश तरल या डोस रवोम से गुजरते हुए, जिसे परणाम में वूर्जा कोता या पाता है, उसी हिसाब से उसका वर्ण परवर्तित हो जाता है। रामन की कोज बोतकीक के शेत्र में एक क्रांती के समान दिंग। इसका पहला परणाम तो यह हुआ कि प्रकाश की प्रकुर्ती के बारे में आइंस्टेन की विचारों का प्रायोगीक प्रमान मिल गया। आइंस्टेन के पोरवर्ति वहिज्ञानिक प्रकाश को तरंग के रूप में मानते थे। मगर आइंस्टेन ने बताया कि प्रकाश आति सुष्मकणों की देवरदारा के समान है। इस आति सुष्मकणों की तुलना अइंस्टन ने बुलेट से की और इनहें पोटानू नाम दिया रामन की प्रयोगों ने अइंस्टन की दारणा का प्रत्यक्ष प्रमान दे दिया क्योंकि एक वर्नी प्रकाश के वर्न में परिवर्तन ये शाफतोर पर प्रमानित करता हैं की प्रकाश की किरण तियवर रामी सुष्मकणों के प्रवाग के रूप में विभार करती है रामन की कोज़ के वजह से पदार्दों के अनुवों और परवाणों की आंतरिक सम्रचना का अध्यन सहर हो गया। पहले इस खाम के लिए इंफ्रारेड स्वेट्रोस्कोपी का सहारा लिया जाता था। यह मुश्किल तक्नीक हैं और गलतियों की संभावना बहुत अधिक रहती है। रामन की कोज़ के बाद पदार्दों की आनुविक और परवाणुविक सम्रचना के अध्यन के लिए रामन स्पेट्टोस्कोपी का सहारा लिया जाने लगा। यह तक्नीकी एकवर्गिय प्रकाश के वर्नमे परिवर्तन के आधार पर पदार्दों के अनुवों और पर्वाणों की सम्रचना की सट्टिक जानकारी देती है। इस जानेकारे की वजह से पतारदों का संस्रेशन प्रयोग साला में करना तदा अनेक उपयोगी पतारदों का खुत्रिम रूप से निर्मान संभव हो गया है। रामन प्रभाव की कोज ने रामन को विस्व के चोटी के वज्ञानों की पंती में लाकडा किया। प्रशकारों और सम्मानों की तो जैसे चड़ी सी लगी गई। उन्हें सन 1924 में रायल सोसेटी की सदस्य से सम्मानित किया गया। सन 1929 में उन्हें सर के उपादी प्रदान की गई। टीक अगले ही साल उन्हें विस्व के सर्वोच पुरसकार बोध की में नोबल पुरसकार से सम्मानित किया गया। उन्हें अहर भी कई पुरसकार मिलें। जैसे रोम का मेत्यूसी पदक, रायल सोसेटी का क्यूज पदक, पिलोडस्पिया इंस्टिस्टूट का प्रैंकलीन पदक, सोवियत रूस का अंतरराश्ट्रिय लेनिन पुरसकार आजी। सन 1994 में रामन को देश के सर्वोच सम्मान भारत रतना से सम्मानित किया गया। वे नोबल पुरसकार पाने वाले पहले भारती वैज्डानिक थे। उनके बाद वे पुरसकार भारती नागरिकता वाले इसी अन्य वैज्डानिक को अभी तक नहीं मिल पाया है। उन्हें अजिकांच सम्मान उस दोर में मिले जब बारत अंग्रेज का गुलाम था। उन्हें मिलने वाले सम्मानों ने बारत को एक नया आत्म सम्मान और आत्म विश्वास दिया। विज्ञान के शेत्र में उन्हों ने एक नई बारती चैतना को जागृत किया। बारती समस्कृती से रामन को हमेशा ही गहरा लगाव रहा। उन्हों ने अपनी बारती पेचान को हमेशा अश्रुन लगा। अंतर राष्ट्रिय प्रसिद्धी के बाद भी उन्हों ने अपने दर्शिन बारत पहनावे को नहीं चोड़ा। वे कट्टर शैकाहरी थे और मद्रा से सक्त परहेज रखते थे। जब वे नवल पुरसकार प्राप्त करने स्तागों गये तो वहां उन्हों ने आलका हाल पर रामन प्रभाव का प्रदश्ण कियां। वाद में आयोजित पात्ती में जब उन्हों ने शराप किने से इनकार किया तो एक आयोजत ने परिहास में उनसे कहा कि रामन ने जब आलका हाल पर रामन प्रभाव का प्रदश्ण कर हमें आहलादित करने में कोई कसर नहीं चोड तो रामन पर आलकोहल के प्रपावखा प्रदेश्ण करने से परहेश क्यों रामन का वैज्जानिक वित्तितु प्रयोगों और स्वध पत्र लेकन तक सिमटा हुआ नहीं ताम उनके अंदर एक राष्ट्री चैतना थी और वे देश में वैज्जानिक दुष्टी अवरुम चिंतन के विकास के प्रती समर्पित थी उन्हें अपने शुरुवादी दिन हमेशा ही याद रहे जब उन्हें दंग की प्रयोगिशाला और उपकरणों के अबाव में राफिस अंगर्श करना पड़ाता इसलिए उन्हें उन्हें ने एक अत्यंत वुन्नत प्रयोगिशाला और सोज समस्तान के स्तापना की जो बेंगलूर में स्तित हैं और उन्ही के नाम पर रामान रिसर्च इंस्ट्रिटूट नाम से जानी जाती हैं बोतिक स्यास्त्र में अनुसंदान को बड़ावा देने के लिए उन्हुमने इंडियन जेनरल आफ फिजिक्स नामक सोज पत्र का पैरमगें अपने जीवनकान में उन्हुमने सैकड़ों सोज चात्रों का मार्ग दर्शन किया जिस प्रकार एक दीपक से अन्य कई दीपक जल उड़ते हैं उसी प्रकार उनके शोद पत्रों ने आगे चल कर काफी अच्छा काम किया उन्ही में कई चात्र बाद में उच्छ पदों पर प्रतिश्रित हुए विज्ञान के प्रचार प्रसार के लिए वे करेट सैन्स नामक एक पत्रिगा का वे समपाधन कर देतें रामन प्रबाव केवल प्रकाश के किरणों तक ही सिम्मटा नहीता उन्हों में अपने विक्तित्व के प्तकाश किरणों से पूरे देश को आलोकित अवरू प्रबावित किया उनकी मुर्चु 21 नोवंबर सन 1970 के दिन 45 वर्ष के आयू में हुई रामन वैज्जानिक चेतना अवरूं रुष्टी की साक्षात प्रत्मूर्थी थे उन्हों में हमें हमेशा ही ए संदेग दिया कि हम अपने आसपास गटी रही विविन्यु प्राकृतिक गट्नावों की चान वीन एक वैज्जानिक रुष्टी से करें तबी तो उन्हों में संगीत के सुरताल अवरूं तकाशी किरुणों की आबा के अंदर से वैज्जानिक शिद्दान्थ कोज लिखा लेगी हमारे आसपास ऐसी ना जाने कितने ही चीजें विक्री पड़ी है जो अपने पात्र की तलाक्ष में है जरूरत है रामन के जीवन से पेरना लेने की और प्रकूती के बीच चुपे वैज्जाने के रहस्य का बेदन करने की धन्यवाद